आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमसे पूछा गया SI के प्रमुख गुण लिखिए। तो देखो SI यहाँ पर क्या है, SI हमारे अंतर्राष्ट्रीय मात्रक संबंध होते हैं एक तरह से, अंतर्राष्ट्रीय मात्रक। अब देखो ये मात्रक पद्धति, मात्रक पद्धति ये होती है। अब देखो ये मात्रक पद्धति है या फिर इसको इंग्लिश में बोलते हैं हमारा इंटरनेशनल, I N T बता, बता देता हूँ इंटरनेशनल को मैं सिस्टम ऑफ यूनिट बोलते हैं इसे इंग्लिश में, सिस्टम ऑफ यूनिट। तो यहीं से ये SI बना है, एस और आई, तो इस प्रकार बना है यहाँ पर। तो देखो ये इसके प्रमुख गुण की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर इसके प्रमुख गुण क्या है कि देखो SI में अगर हम बात करते हैं तो जैसे न्यूटन को मैं कैसे लिख सकता हूँ, किलोग्राम, उदाहरण के लिए लिख रहा हूँ यहाँ पर, न्यूटन को मैं क्या लिख सकता हूँ, kilogram metre metre per second square, per second square. अब देखो यहाँ पर मतलब क्या हुआ, यहाँ पर, यहाँ पर मैं कहूँगा कि हमारा एम के एस पद्धति या SI पद्धति, देखो एम, एम के एस पद्धति का ही एक नया वर्जन है हमारा SI पद्धति, इसको ही इंप्रूव करके SI पद्धति बोला गया है। तो यहाँ पर न्यूटन का देखो किलोग्राम, मीटर और सेकेंड स्क्वायर इस पद्धति में बता सकते हैं हम, मतलब कि मूल मात्रकों में बता सकते हैं। अब मूल मात्रक क्या होते हैं तो इस तरफ लिख देता हूँ, मूल मात्रक। मूल मात्रक हमारे सात होते हैं जिनमें हम किसी भी राशि को किसी भी मात्रक को व्यक्त कर सकते हैं, जैसे कि किलोग्राम, मीटर, सेकंड, ये भी हमारा समय के लिए होता है, और हमारा होता है कैंडला तीव्रता के लिए, और हमारा होता है एम्पियर किसके लिए, धारा के लिए, और होते हैं हमारे जैसे कि तापमान के लिए होता है केल्विन, केल्विन हो गया तापमान के लिए, डिग्री सेल्सियस में नापते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो मूल मात्रक है, हमारे केल्विन में नापते हैं वो मूल मात्रक है। और एक होता है जैसे कि यहाँ पर मात्रा को नापना किसी की, गैस की मात्रा को, तो वो मोल में नापते हैं हम, तो ये हो गए हमारे मूल मात्रक। तो इन मूल मात्रकों में हम बता सकते हैं किसी भी मात्रक को। तो यहाँ पर न्यूटन को देखो मैंने kilogram metre per second square, मतलब कि तीन मात्रक यहाँ पर यूज किया है मैंने। तो यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि SI पद्धति में जितने भी मात्रक होते हैं वो सभी के लिए, कोई एक राशि के लिए, एक भौतिक मात्रक के लिए SI पद्धति में एक ही मात्रक होता है। तो SI पद्धति में एक भौतिक राशि के लिए एक मात्रक है SI पद्धति में। तो ये हमारा हो गया पहला गुण। अब दूसरे गुण की बात करते हैं यहाँ पर, तो दूसरा गुण क्या कहता है, इसके जो मात्रक होते हैं वो क्या होते हैं, निरपेक्ष होते हैं। मात्रक निरपेक्ष होते हैं। अब निरपेक्ष का मतलब क्या हुआ, निरपेक्ष होते हैं, इसका मतलब हुआ कि किसी इन सातों के अलावा किसी अन्य राशि की यहाँ पर जरूरत नहीं पड़ती, कि यहाँ पर सातों के अलावा कोई भी नया मात्रक निकलेगा उसमें हमें यहाँ पर इनके अलावा जरूरत पड़ेगी।
तो ये निरपेक्ष होता है, किसी अन्य मात्रक पर निर्भर नहीं होता है, केवल एक ही मात्रक होता है एक SI यूनिट के लिए। तो एक भौतिक राशि के लिए एक ही मात्रक होता है और ये निरपेक्ष होता है। तीसरा यहाँ पर क्या कहा गया है, ये तीसरे की बात करते हैं यहाँ पर, यह एक अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली है, यह एक अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली है, अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली है, प्रणाली है। अब इसका मतलब क्या हुआ, देखो हमारे जो विश्व में जितने भी मात्रक यूज किए जाते हैं इस प्रकार किए जाते हैं। जैसे कि हमने देखा होगा कि एक लंबाई के लिए उदाहरण ले लेता हूँ कि एक लंबाई के लिए हमारे पास कितने मात्रक होते हैं, मीटर हो गया, गज हो गया, ये गज हमारा साधारण गांव की भाषा में बोला जाता है, सेंटीमीटर हो गया, और भी होते हैं जैसे कि इंच हो गया, सेंटीमीटर हो गया, इन मिलीमीटर हो गया, ये सब जितने भी मात्रा के लंबाई के हमने क्या खुद की सहूलियत के लिए बनाए, जो मूल मात्रा के केवल और केवल एक है मीटर, इन सबको मैं मीटर में परिवर्तित कर सकता हूं अगर मुझे पता हो कि एक मीटर बराबर कितना इंच हो सकता है, एक मिलीमीटर बराबर कितना इंच होगा, तो सबको यहाँ पर मैं परिवर्तित कर सकता हूँ। तो ये होता है हमारा मीटर पद्धति, मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय पद्धति, कि यहाँ पर एक ही मात्रक होता है, मूल मात्रक होता है पूरे विश्व में, जो कि मीटर लिया जाता है, हर जगह लिया जाता है। कहीं पर हो सकता है कोई नाम भी हो सकता है, नाम भी हो सकता है, कोई खुद का ही नाम दे देता है मीटर को, तो वो भी हो सकता है वो खुद के हिसाब से डिफाइन कर रहा है कि मैं कितनी एक संख्या को, कितने माप को मैं खुद का एक नाम के बराबर दूंगा। तो ये खुद के हिसाब से ही दिया जाता है। जैसे कि गज खुद के हिसाब से दिया जाता है, एकड़ दिया जाता है, एकड़ जो जमीनों के लिए दिया जाता है। तो ये सब जितने भी यहाँ पर होते हैं वो मीटर में यहाँ पर परिवर्तित कर सकते हैं। और यह चौथा क्या कह सकते हैं यहाँ पर कि यह एक संबद्ध प्रणाली है, यह एक संबद्ध प्रणाली है, संबद्ध प्रणाली है, प्रणाली है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि देखो हम कैसे भी करके, कैसे न कैसे करके मीटर को, सेकंड को, किलोग्राम को इस प्रकार व्यवस्थित कर सकते हैं कि जोड़, गुना, भाग, घटा कुछ भी करके, जोड़, गुना, भाग, स्क्वायर कुछ भी करके एक नया मात्रक बना सकते हैं। तो नया मात्रक आ सकता है, नया मात्रक आ सकता है किसके, मूल मात्रकों का, मात्रकों का जोड़ गुना भाग करके एक नया मात्रक बना सके, बना सकते हैं। तो ये होता है हमारा संबद्ध प्रणाली है ये। तो ये हो गए हमारे क्या, इसके गुण हो गए SI पद्धति के। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।